प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। बीस नुकाती प्रोग्राम के लिए एक जुलाई 1975 को वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी ने बीस नुकाती प्रोग्राम का ऐलान किया, जिसमें उन्होंने अपने मुल्क को तरक्की याफ्ता ममालिक की दौड़ में अंधाधुंध दौड़ने के बजाय मज़बूती के साथ मुल्क को तरक्की की तरफ ले जाने का ऐलान करते हुए बीस नुकाती प्रोग्राम का मंसूबा बनाया। मज़दूरों के मसाइल। ग्यारह जुलाई अठारह सौ इक्यावन को काउसजी दावर ने मुंबई में पहली कपड़ा मिल कायम की। उसके बाद दादर, परेल, बाइकला, स्यूरी, प्रभा देवी और वर्ली में भी कपड़ा मिलें बनाई गईं, जिसकी वजह से ये इलाका गिरन गांव यानी कि मिलों का गांव कहलाने लगा। 1971 से 1980 के दौरान मिल मज़दूरों को मुनासिब मज़दूरी यानी तनख्वाहें और बोनस वगैरह की रकम बराबर ना मिलने पर उनमें बेचैनी व बेइत्मीनानी फैल गई, जबकि कपड़ों के अलावा दूसरे कारखाने और सनअतों के मज़दूरों को अच्छी तनख्वाहें दी जा रही थीं। उन्नीस सौ इक्यासी में मिल मज़दूर संघ यानी कि तंजीम के धोखे की वजह से मालिकों और मज़दूरों के दरमियान नाइत्तफ़ाक़ी से हड़तालें होने लगी। डॉक्टर दत्ता सामंत की रहनुमाई में पैंसठ मिलों के मज़दूर एक साथ मुत्तहिद हो गए। डॉक्टर दत्ता सामंत ने हड़ताल की क़यादत की। 18 जनवरी उन्नीस सौ बयासी को मुंबई में तकरीबन ढाई लाख मज़दूरों के हड़ताल पर जाने से गिरन गांव की धड़-धड़ क्या रुकी, जैसे मुंबई की नब्ज़ और धड़कन ही रुक गई। वज़ीर आला बैरिस्टर अब्दुल रहमान अंतुले साहब ने उसके लिए एक तीन जमातों की कमेटी बनाई और बाद के वज़ीर आला बाबा साहब भोसले ने बातचीत के ज़रिए मसला हल करना चाहा, जो कि नाकाम हुआ। शुरुआत में मज़दूरों की हर तरह से गांव वालों ने मदद की। हड़ताल लंबी होने की वजह से मज़दूरों में फूट डालने की कोशिशें की गई। छः महीने तक हुकूमत ने उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया तो मज़दूरों ने जेल भरो यानी जेल जाने का काम शुरू किया।
तब भी कोई फ़ायदा मज़दूरों को नहीं हुआ। हड़ताल को पूरा एक साल होने पर तकरीबन डेढ़ लाख मज़दूर बेकार और बेरोज़गार हो गए और हुकूमत ने उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। अब सूती कपड़े से ज़्यादा अहमियत नए पॉलिस्टर के कपड़े को मिलने लगी, जिसकी वजह से सूती कपड़ों की मिलों के मालिकान ने मुंबई से सूरत यानी गुजरात में कपड़ों की मिलों को मुंतकिल कर दिया। उसी हड़तालों के दौरान समाजी, माशरती और सकाफ़ती नज़रिए के लोग शायर लोगों ने और शायरों ने लोक नाच, लोक कला और अदब के ज़रिए मज़दूरों और उनकी अहमियत, हिम्मत और मेहनत कशों की ज़िंदगी पर शायर अन्ना भाऊ साठे, शाहिर अमर शेख, शाहिर साबले और कई अवामी शायर नारायण सुर्वे, नामदेव ढसाल जैसे लोगों ने इनकलाबी नज़में लिखी और कई इनकलाबी प्रोग्राम किए। उसी दौरान चौदह बैंकों को कौमिया लिया गया था। नई मआशी पॉलिसी, जिसमें जदीद भारत यानी मॉडर्न इंडिया की तारीख़ में उन्नीस सौ इक्यानवे का साल बड़ी अहमियत रखता है, क्योंकि इस अरसे में बहुत सारी तब्दीलियाँ हुईं। दसवीं लोकसभा के इंतखाब के बाद जब पी वी नरसिम्हा राव वज़ीर आज़म बने, तब उन्होंने वज़ीर मालियात यानी finance minister doctor Manmohan Singh उनकी मदद से भारतीय माशियत को आलमी यानी दुनियावी सतह पर यानी दुनिया के ज़्यादा से ज़्यादा ममालिक के साथ तिजारत करने और माशियत को तिजारत से जोड़ने का कदम उठाया, जिसके लिए उन्हें पहले के माशी निज़ाम में कुछ बुनियादी ज़रूरी तब्दीलियाँ करना पड़ी और भारत की माशियत को दुनिया की माशी रफ़्तार के साथ ख़रीद करने की और कोशिशें की। उसी बीच भारत की माशी हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी। नरसिम्हा राव से पहले चंद्रशेखर की हुकूमत में मुल्क की माशी हालत ख़राब हो जाने की वजह से हुकूमत के पास नकद रुपया और दूसरे ममालिक से हासिल होने वाला रुपया यानी ज़र मुबादला भी बहुत कम था। एक मई उन्नीस सौ इक्यानवे में चंद्रशेखर ने आलमी बैंक को कुछ सोना बेचकर तो कुछ रहन यानी गिरवी रखकर मुल्क के हालात पर काबू पाने की कोशिशें की।
चंद्रशेखर से पहले जो वज़ीर आज़म थे विश्वनाथ प्रताप सिंह ने अपनी हुकूमत के दौरान तमाम किसानों का तकरीबन दस हज़ार करोड़ का कर्ज़ हुकूमत की तरफ से माफ़ कर दिया था, जिससे मुल्क की मआशियत को भारी नुकसान हुआ, यानी कि गैर मुल्की कर्ज़ का बोझ भारत पर बढ़ गया। 1980 से इक्यासी में गैर मुल्की यानी दूसरे ममालिक का भारत पर कर्ज़ 2350 करोड़ डॉलर था, जो उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में बढ़कर 8380 करोड़ डॉलर हो गया। जबकि दूसरे ममालिक से अपनी अशिया की फ़रोख्त में आने वाला रुपया यानी ज़र मुबादला सिर्फ 100 करोड़ डॉलर था। इसी दौरान इराक के कुवैत पर हमले करने की वजह से तेल यानी पेट्रोल वगैरह की कीमतों में इजाफ़ा हुआ और भारत के लिए दूसरे ममालिक का कर्ज़ा अदा करना बहुत मुश्किल हो गया।